हाय, हम Cromsen आयातक हैं। हम पेश कर रहे हैं SS safety mesh. Normal SS mesh और एसएस सेफ्टी मेश में क्या अंतर है? नॉर्मल एसएस मेश में हम फ्रेम के साथ एसएस मेश डालते हैं, फिर रबर से लॉक करते हैं। आने वाले दिनों में जलवायु परिवर्तन के दौरान रबर लंबी हो जाएगी, फिर रबर और मेश ग्रूव से निकलेंगे, नहीं तो बच्चों के संभालते समय मोटे तौर पर भी हो जाएगा। सबसे अधिक संभावना है कि अमीर लोग केवल एसएस मेश को प्राथमिकता देते हैं, लेकिन सामान्य जाल का जीवन काल ज्यादातर एक या दो वर्ष होता है। इसलिए हम सेफ्टी मेश पेश करते हैं। यह जाली कांच के रूप और सीधी चादर के रूप में दिखती है। कोई नाली और रबर बीडिंग नहीं है। इसमें केवल प्लास्टिक बीडिंग के साथ है। यह प्लास्टिक बीडिंग किसी भी जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए है और फ्रेम से बाहर आने का कोई मौका नहीं है। इस मेश ने वजन 20 किलो तक उठाया है। अगर किसी को इस नई तकनीक के जाल को जानना है तो हम वीडियो साझा करेंगे। क्या आपको इसके बारे में अधिक जानकारी जानने की आवश्यकता है? हम प्रशिक्षण भी प्रदान कर सकते हैं। इस नई तकनीक का प्रशिक्षण प्राप्त करें और अपने व्यवसाय के लिए अधिक लाभ प्राप्त करें।